नमस्कार साथियों, मैं yogesh maharia, maharia classes के यूट्यूब चैनल पर एक बार पुनः आपका हार्दिक अभिनंदन करता हूं। हम बात कर रहे हैं कार्यस्थल पर महिलाओं का लैंगिक उत्पीड़न निवारण निषेध प्रतितोष अधिनियम 2013 के बारे में, और अब तक हम 10 धाराओं की बात कर चुके हैं। आज हम धारा 11 की बात करेंगे, यानी कि धारा 11 से संबंधित प्रावधानों को पढ़ेंगे। साथ में हम धारा 12 के प्रावधान भी पढ़ेंगे। लेकिन उससे पहले हमने जो क्या 10 धाराएं पढ़ी हैं, क्या वे हमें याद हैं? देखिए, मुख्य रूप से आपके एग्जाम में सीधी हेडिंग भी धाराओं से पूछी जाएगी, तो आपको सभी 10 धाराओं की हेडिंग याद होनी चाहिए। इसीलिए मैं रोज कक्षा में इनका क्या करवाता हूं, आपको रिवीजन करवाता हूं। तो चलिए एक बार पुनः धारा 1, संक्षिप्त नाम, विस्तार और प्रारंभ होने की तिथि। धारा 2 परिभाषा। धारा 3 लैंगिक उत्पीड़न का निवारण। धारा 4 आंतरिक परिवाद समिति का गठन। धारा 5 जिला अधिकारी की नियुक्ति का प्रावधान। धारा 6 जिला अधिकारी द्वारा इस स्थानीय परिवाद समिति का गठन। धारा 7 स्थानीय परिवाद समिति की संरचना, कार्यकाल एवं अन्य शर्तें। साथ में धारा 8 अनुदान एवं लेखानुदान। धारा 9 लैंगिक उत्पीड़न का परिवाद या शिकायत। और धारा 10 हम बात करें सुलह का प्रावधान। ठीक है मेरे साथियों, धारा 10 में हमने सुलह के प्रावधान पढ़े थे और उसमें हमने बात की थी कि यदि एक बार सुलह हो जाती है तो इसकी सूचना समिति के अनुसार नियोजक या जिला अधिकारी को दी जाएगी। साथ में प्रत्यर्थी और व्यथित महिला को भी एक एक जो कॉपी इसकी दी जाएगी। यानी कि अगर यदि एक बार सुलह हो जाती है तो उस मामले की जांच नहीं की जाएगी। तो चलिए उसके बाद में आगे के जो प्रावधान है, धारा 11 परिवाद की जांच, यानी कि जो शिकायत की गई है धारा 9 के अंतर्गत जो परिवाद प्रस्तुत किया गया है उसकी जांच का स्वरूप कैसा होगा, कितने समय में पूरी होगी, कौन-कौन सी शक्तियां जांच समितियों को प्राप्त होगी, इन सभी का प्रावधान धारा 11 में किया गया है। तो चलिए एक एक पॉइंट के बारे में हम खुलकर बात करेंगे। सबसे पहले आप बोर्ड पर देखिए, धारा 11 परिवाद की जांच। यदि प्रत्यर्थी कर्मचारी है तो वहां उपलब्ध सेवा नियमों के अनुसार ही कार्यवाही की जाएगी। ठीक है, इसका अर्थ यह हो गया साथियों, यदि कोई कर्मचारी सरकारी सेवा में कार्यरत है और तो वो जो सरकारी सेवा में जिस सेवा में कार्यरत है वहां पर जो यदि इस प्रकार का कोई कार्य करने के लिए कोई नियम कानून बनाए गए हैं तो उन्हीं के अनुसार समिति जांच करेगी, उन्हीं के अनुसार उसके खिलाफ कार्यवाही की जाएगी। लेकिन जो दूसरा पॉइंट है वो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, काफ़ी ध्यान से देखिएगा। यदि घरेलू कर्मकार की दशा में स्थानीय परिवाद समिति स्थानीय परिवाद समिति को यदि प्रथम दृष्टया में मामला विद्यमान है तो आईपीसी की धारा 509 के अधीन मामला दर्ज करने के लिए परिवाद 7 दिनों के अंदर police को भेजेगी। ठीक है, अगला, यदि सुलह के आधार पर, बोर्ड पर देखिए यहां से जो सवाल बनेंगे वो आपके मैं क्लियर करवाने वाला हूं। यदि सुलह के आधार पर किए गए समझौते का पालन नहीं होता है तो समिति की समिति की कार्रवाई समिति कार्रवाई करेगी और police को परिवाद भेजेगी। ठीक है साथियों, अगला है, जांच समितियों को जांच के दौरान सिविल न्यायालय की शक्तियां प्राप्त होंगी, साथ में जांच 90 दिनों की अवधि में पूरी की जाएगी। अब यहां से सवाल कैसे बनेंगे, किस प्रकार से आपको पूछे जाएंगे, कौन-कौन सी चीजें इंपॉर्टेंट है, आप उनको बड़े ध्यान में रखना। सबसे पहले धारा 11, धारा 11 किस बात का प्रावधान करता है? परिवाद की जांच का प्रावधान करता है। ठीक है, इसके बाद में यदि प्रत्यर्थी कर्मचारी है तो उसके खिलाफ जो है कार्रवाई होगी उपलब्ध सेवा नियमों के अनुसार। ठीक है, जो भी समिति करेगी, क्योंकि जहां 10 या 10 से अधिक कर्मचारी होंगे वहां पर घटित उस कार्यस्थल पर गठित की जाएगी कौन सी? आंतरिक परिवाद समिति। और जहां पर 10 से कम कर्मचारी होंगी वहां से सीधा मामला किसके पास जाएगा? स्थानीय परिवाद समिति के पास। चलिए, यदि घरेलू कर्मकार, अब यहां आप घरेलू कर्मकार से क्या समझते हैं? यानी कि किसी घर विशेष में काम करना। आप समझने का प्रयास कीजिए। मान लीजिए कि हमारे यहाँ घरों में कई बार आपने देखा होगा झाड़ू पोछा करने के लिए नौकर चाकर रखे जाते हैं, तो यदि उनके साथ इस प्रकार की कोई घटना घटित होती है तो क्या करेगी स्थानीय परिवाद समिति? क्या करेगी? जांच करेगी। सबसे पहले क्या करेगी? स्थानीय परिवाद समिति के संदर्भ में मामला पहुंचेगा तो वो इस मामले की जांच करेगी। और यदि उसे लगता है प्रथम दृष्टया में, यानी कि पहली बार में उसे लग जाता है कि मामला विद्यमान है, यानी कि जो भी शिकायत दर्ज कराई गई है, जो भी परिवाद भेजा गया है वो सच है, तो क्या होगा? आईपीसी की धारा, भारतीय दंड संहिता जिसका निर्माण 1860 में हुआ था, उसकी धारा 509 के तहत मामला दर्ज करने के लिए 7 दिन के अंदर अपनी जांच वांच सब पूरी करके 7 दिन के अंदर किसके पास भेजेगी? police के पास भेजेगी। ठीक है, तो police उस पर अग्रिम कार्रवाई करेगी धारा 509 के अनुसार। अब देखिए यहां से सवाल क्या पूछा जाएगा। यदि घरेलू कर्मकार की दशा में प्रथम दृष्टया में मामला विद्यमान है तो police को कितने दिन के अंदर परिवाद भेजा जाएगा? 7 दिन के अंदर। एक तो ये इंपॉर्टेंट है। एक काफी इंपॉर्टेंट सवाल यहां से बनता है, यदि एग्जामिनर बनाना चाहेगा तो बहुत अच्छे से सवाल बनाएगा। किसी घरेलू कर्मकार की दशा में कौन सी समिति जांच करेगी? किसी घरेलू कर्मकार की लैंगिक उत्पीड़न की दशा में कौन सी समिति जांच करेगी? स्थानीय समिति। क्योंकि हमने यहां अब देखो वो सीधा नहीं पूछेगा, इनडायरेक्ट पूछेगा। कारण देखिए, हमने बात की थी 10 या 10 से अधिक, यानी कि 10 से अधिक होंगे तब तो कौन सी होगी? आंतरिक परिवाद समिति। और 10 से कम होंगे, यदि 10 से क्या होंगे? कम होंगे, 10 से जितने भी कम सदस्य होंगे तो कौन सी होगी? वहां पर कौन सी समिति जांच करेगी? स्थानीय परिवाद समिति के द्वारा उस मामले की जांच की जाएगी। तो घरेलू कर्मकार की दशा में कौन सी है? आपको पता है घरेलू कर्मकार में फिक्स नहीं है। आपको पता है किसी घर में 2 नौकर होते हैं, किसी में 3 होते हैं, किसी में 4 होते हैं, किसी में 5 होते हैं। 10 नौकर किसी भी कार्यस्थल पर एक साथ काम करना मतलब बहुत रियर केस में वहाँ पर ऐसी जो हम कहें परिस्थितियाँ विद्यमान होती हैं। तो मुख्य रूप से कौन जांच करेगी? स्थानीय परिवाद समिति। आपके एक्ट में एज it is ऐसा ही लिखा हुआ है, इस बात को आप पॉइंट आउट कर लीजिएगा। चलिए अगला, घरेलू कर्मकार की दशा में यदि मामला विद्यमान है तो किस धारा के अनुसार police द्वारा कार्रवाई की जाएगी? धारा 509 के अनुसार कार्रवाई की जाएगी। ठीक है, हमने आईपीसी की धाराएं पढ़ी थी, उसमें हमने धारा 509 पढ़ी थी। ठीक है, शाब्दिक टिप्पणी करना, ठीक है, मौखिक टिप्पणी करना, किसी प्रकार का अभद्र इशारा करना, आप याद कीजिए। यदि आपने अभी तक नहीं पढ़ा तो आप हमारी पुरानी कक्षाएं जाकर देखिए, वहां पर ये सारी चीजों का अच्छे से वर्णन किया गया है। चलिए, यदि सुलह के आधार पर किए गए समझौते का पालन नहीं होता है, हमने सुलह का प्रावधान धारा 10 में पढ़ा था और वहां ये हमने ये पढ़ा था कि महिला की पहल पर, किसकी पहल पर? महिला की पहल पर सुलह की जाएगी, लेकिन सुलह का आधार धन संबंधी प्रावधान नहीं होगा, रुपया पैसा संबंधी इसका आधार, सुलह का आधार नहीं होगा। उसके बाद में यदि सुलह होती है तो दोनों को एक एक जो एग्रीमेंट की कॉपी है प्रत्यर्थी और व्यथित महिला दोनों को दी जाएगी और सुलह से संबंधित सूचना समितियों के द्वारा नियोजक और जिला अधिकारी को दी जाएगी। ठीक है, यह हमने वहां पढ़ा था। अब यदि जो समझौता किया गया उसका पालन नहीं होता है तो क्या करेगी समितियां, जिस भी सम, जिस भी समिति के पास ये मामला होगा वो क्या करेंगी, जांच करेंगी और उस पर कार्रवाई करेंगी और तुरंत प्रभाव से वो मामला किसको भेजेंगी, police को परिवाद भेजेंगी कि आप इस पर अनुसंधान कीजिए, जो भी धाराओं के अनुसार कार्रवाई होगी, अर्थात आईपीसी की जो धाराएं तीन सौ चौवन, तीन सौ चौवन ए, तीन सौ चौवन बी आपने ये पढ़ी है ना, इनके अनुसार वहां फिर वहां पर कार्रवाई होगी साथियों। चलिए, जांच समितियों को जांच के दौरान सिविल न्यायालय की शक्तियां प्राप्त हैं, ये काफी इंपॉर्टेंट है भाई, काफी महत्वपूर्ण है। जांच समितियों को जांच के दौरान कौन से न्यायालय की शक्तियां प्राप्त हैं? सिविल न्यायालय की शक्तियां। ठीक है, यानी कि ये किसी भी व्यक्ति को जो है पूछताछ के लिए बुला सकते हैं, उन्हें समन जारी कर सकते हैं, इस प्रकार की शक्तियां सिविल न्यायालय को प्राप्त होती हैं साथियों। चलिए आगे हम बात करेंगे <clears throat> जो जांच अवधि है वो कितने दिन में पूरी हो जानी चाहिए? नब्बे दिन में। यानी कि जो परिवाद आएगा धारा नौ के अधीन, धारा नौ के अधीन जो परिवाद प्रस्तुत किया जाएगा उस परिवाद की जो जांच है वो नब्बे दिन के अंदर पूरी हो जानी चाहिए। ठीक है साथियों, तो आपके सामने यहाँ पर ये धारा ग्यारह से संबंधित प्रावधान थे। मुख्य रूप से यहाँ से जो सवाल बनते हैं हमने उन्हें कवर करने का पूरा प्रयास किया है। इसी प्रकार हम जो हमारे सभी अधिनियम हैं उनको पढ़ेंगे, जिससे हमारे एक एक कंसेप्ट क्लियर होते हुए चलें। आगामी लंबे समय तक ये चीज़ें आपको याद रहें। ऐसा नहीं है कि सिर्फ आपको पेपर पास करने तक ही चीज़ें साथ देगी। ये चीज़ें आप जब rajasthan police में भर्ती हो जाएंगी उसके बाद में भी काफ़ी काम आने वाली हैं, क्योंकि ये आपके जब आप भर्ती हो जाएंगे उसके बाद में आपको पढ़ाई जाएंगी। ठीक है, क्योंकि आप लॉ एंड ऑर्डर मेंटेन करने का काम कर रहे हैं और यहाँ पर आपके सामने क्या लिखा हुआ है, police को परिवाद भेजेगी और police उस पर क्या करेगी, अनुसंधान करेगी, जांच करेगी, मामला दर्ज करेगी। तो जब आप police में भर्ती होंगे तो आपके पास ऐसे अनेकों मामले देखने को मिलेंगे। तो उस समय आपको ज़्यादा अधिक सोच समझ सूझ विकसित होगी यदि आपको इन धाराओं का, इन अधिनियमों का ज्ञान होगा। तो साथियों अब फटाफट से आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, क्योंकि आगे हम बात करने वाले हैं धारा बारह के बारे में। साथियों धारा बारह, धारा बारह में प्रावधान किया गया है जांच लंबित रहने के दौरान कार्यवाहियां या आप कार्यवाही भी इसे कह सकते हैं। व्यथित महिला द्वारा, व्यथित महिला द्वारा लिखित में अनुरोध करने पर समितियों द्वारा नियोजक को, समितियों द्वारा नियोजक को व्यथित महिला द्वारा लिखित में अनुरोध करने पर समितियों द्वारा नियोजक को सिफारिश की जा सकती है या सिफारिश सिफारिश कर सकती हैं। ठीक है साथियों, क्या सिफारिश करेगी? सबसे महत्वपूर्ण जो मुद्दा है वो है कि सिफारिशें क्या की जाएंगी। देखिए, इसमें तीन मुख्य प्रावधान हैं। पहला, महिला द्वारा लिखित में अनुरोध करने पर जो नियोजक को जो सिफारिशें दी जाएगी वो तीन प्रकार की होती हैं। सबसे पहली, या तो प्रत्यर्थी या व्यथित महिला का दोनों में से किसी एक का स्थानांतरण। नंबर दो, इसके अतिरिक्त व्यथित महिला को तीन महीने की छुट्टी प्रदान करना, नंबर दो। नंबर तीसरा, व्यथित महिला को अन्य किसी प्रकार की राहत प्रदान करना। इस अधिनियम में, सॉरी, इस धारा में और इस अधिनियम में ये तीन मुख्य प्रावधान यहाँ पर किए गए हैं, जो जांच कार्यवाही लंबित रहने के दौरान ये कार्यवाहियाँ की जा सकती हैं। तो चलिए तीनों पॉइंट्स को हम लिख लेते हैं। प्रत्यर्थी या व्यथित महिला का, व्यथित महिला दोनों में से किसी एक का ट्रांसफर, जिसको हम कहते हैं स्थानांतरण। ठीक है, मैंने इंग्लिश में इसलिए लिखा है, काफ़ी बच्चों को स्थानांतरण का अर्थ जो है पता नहीं होता है। नंबर दो, व्यथित महिला को तीन महीने की छुट्टियां अनुदत्त करना, साथ में व्यथित अन्य जो प्रावधान है आखिरी, व्यथित महिला को अन्य किसी प्रकार की, व्यथित महिला को अन्य किसी प्रकार की राहत प्रदान करना।
ठीक है साथियों, आपके सामने ये तीन मुख्य प्रावधान हैं। अब यहाँ पर एक और काफ़ी इंपॉर्टेंट पॉइंट हम लिखने वाले हैं, क्योंकि व्यथित महिला को तीन माह की छुट्टियाँ जो अनुदत्त की जाएंगी, जो प्रदान की जाएंगी, ये वे सभी छुट्टियों से अतिरिक्त होंगी जिनकी महिला एक कार्यकाल के दौरान, एक समय अवधि के दौरान उसे मिलनी होती हैं। मान लीजिए आप सरकारी सेवा में हैं और आपको सरकार के द्वारा पचपन या साठ दिन की सालाना छुट्टियां प्राप्त होती हैं, तो आपने एक हिसाब से आपको जो छुट्टियां अनुदत्त की जाएंगी, आपकी पचपन या साठ छुट्टियां सेफ एक तरफ होंगी, ये उन सभी छुट्टियों के अतिरिक्त होंगी। ठीक है, तो हम यहाँ पर ये पॉइंट भी लिख लेते हैं साथियों। महिला को अनुदत्त छुट्टियां ऐसी छुट्टियों के अतिरिक्त होंगी जिनकी वो हकदार है। ठीक है साथियों, अब देखिए धारा बारह में यही प्रावधान किए गए हैं। अब यहां से सवाल किस प्रकार के बनेंगे उनको आप जरा गौर से देखिएगा। सबसे पहले जांच लंबित रहने के दौरान कार्यवाहियों का प्रावधान लैंगिक उत्पीड़न अधिनियम की किस धारा के अंतर्गत किया गया है? धारा बारह के अंतर्गत। इस तरह से पूछ सकता है, इस तरीके से पूछ सकता है। चलिए अगला ध्यान से देखिएगा। अनुरोध, सॉरी हाँ, व्यथित महिला द्वारा लिखित में अनुरोध करने पर समितियों द्वारा नियोजक को सिफारिश की जा सकती है। ठीक है, याद रखना, जांच कार्यवाहियां लंबित रहने के दौरान समितियों द्वारा नियोजक को सिफारिश किसके अनुरोध पर की जा सकती है? नंबर एक महिला, नंबर दो प्रत्यर्थी, नंबर तीन व्यथित महिला, नंबर चार जिलाधिकारी, नंबर पाँच, इसके बाद में ए बी सी डी करके होगा या होगा उपरोक्त में से कोई नहीं, आप ऐसा समझ सकते हैं। पहला आप समझ लो व्यथित महिला, नंबर दो प्रत्यर्थी, नंबर तीन, नंबर तीन आपका जिलाधिकारी और नंबर चार उपरोक्त में से कोई नहीं। तो आपको वहां याद रखना है व्यथित महिला के अनुरोध पर ही क्या होगा, जांच समितियां जो भी होंगी उनके द्वारा नियोजक को सिफारिश की जाएगी। ठीक है साथियों, चलिए आगे हम बात करते हैं प्रत्यर्थी या व्यथित महिला दोनों में से किसी एक का ट्रांसफर करना। कौन कौन सी सिफारिश होंगी, ये तीन होंगी, आपको यहाँ पर याद रखना है क्योंकि उसने ए बी सी डी करके आपके सामने ऑप्शन दे देगा और आखिरी में लिखेगा उपरोक्त सभी, तो तीनों सही होंगी। और यदि आपसे पूछता उपरोक्त में से कोई नहीं या ए बी सी डी करके जिस प्रकार से आपसे पूछेगा तो आपको यहाँ याद रखना है तीनों ही सही होंगे। यानी कि प्रत्यर्थी यानी कि जिस पर लैंगिक उत्पीड़न के आरोप हैं यह वह व्यक्ति है जिस पर क्या लगाया गया है, लैंगिक उत्पीड़न का आरोप। और व्यथित महिला यानी कि जिसने लैंगिक उत्पीड़न का आरोप लगाया है, जिस पर आरोप लगे हैं और जिसने आरोप लगाया है, ठीक है। और यदि दोष सिद्ध हो जाए तो जिसका लैंगिक उत्पीड़न हुआ है और जिसने लैंगिक उत्पीड़न किया है। ठीक है साथियों, दोनों में से किसी एक का ट्रांसफर, किसी एक का, दोनों का नहीं किया जाएगा भाई। या तो व्यथित महिला कहेगी कि साहब मेरा कर दो, ठीक है, या प्रत्यर्थी। लेकिन ये निर्धारण कौन करेगा, समिति, कि ट्रांसफर किसका करना है, ये महिला डिसाइड नहीं करेगी। चलिए, व्यथित महिला को तीन महीने की छुट्टियां अनुदत्त की जा सकती है। काफी अच्छा सवाल है, सीधा आपसे एग्जामिनर पूछेगा कार्यस्थल पर महिलाओं का लैंगिक उत्पीड़न अधिनियम के अंतर्गत व्यथित महिला को कितने माह की छुट्टियां अनुदत्त की जा सकती हैं, तीन महीने की। देखिए ये जो इंपॉर्टेंट है, ये ऐसी चीजें आपके एग्जाम में आएंगी, आप देखिएगा। व्यथित महिला को अन्य किस प्रकार की राहत प्रदान करना, ठीक है साहब। व्यथित महिला को अनुदत्त छुट्टियां ऐसी छुट्टियों के अतिरिक्त होंगी, ये भी काफी इंपॉर्टेंट पॉइंट है, काफी अच्छा सवाल है, जिनकी वो हकदार होगी। ठीक है, आपसे अब यहां पर ये पॉइंट कब पूछेगा आपको पता है, जितने भी मैंने पॉइंट स्टार लगाए हैं सभी को एक करके वो आपसे अच्छे से सवाल पूछ सकता है। वो सीधा आपसे यही पूछेगा कार्यस्थल पर महिलाओं का लैंगिक उत्पीड़न अधिनियम 2013 से संबंधित नहीं है। ठीक है, पहला प्रत्यर्थी व्यथित महिला दोनों में से किसी एक का ट्रांसफर किया जा सकता है, बिल्कुल ठीक है। व्यथित महिला को तीन महीने की छुट्टियां अनुदत्त की जा सकती हैं, ठीक है। व्यथित महिला को अन्य किसी प्रकार की राहत प्रदान की जा सकती है, ठीक है। महिला को अनुदत्त छुट्टियां ऐसी छुट्टियों के अतिरिक्त नहीं होंगी जिनके वो हकदार होगी। और आपके यहाँ पे सिर्फ और एक एक शब्द जुड़ेगा, वो जुड़ेगा नहीं, और उसी में पूरी लाइन और पूरा चेंज हो जाएगा और आप जल्दबाजी में इसे पूरा पढ़ेंगे भी नहीं और इसे गलत करके आ जाएंगे, क्योंकि आपके सामने तो चारों ही आंसर राइट हैं।
इसलिए एग्जाम में जब भी आप पेपर दें तो थोड़ा गौर से पढ़िएगा, क्योंकि ये छोटी-छोटी गलतियां बाद में आपको भारी पड़ सकती हैं। तो ठीक है साथियों, उम्मीद करता हूं आज की कक्षा आपको पसंद आई होगी। हमने सभी जो सवाल बनते हैं उनको कवर करने का प्रयास किया है। अब अगली कक्षा में हम धारा तेरह के बारे में बात करेंगे, तो तब आप आपसे मैं विदा लेना चाहता हूं। तो चलिए साथियों, और आप सभी से विशेष निवेदन है, अधिक से अधिक हमारी जो कक्षाओं को शेयर कीजिए, साथ में लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए। ठीक है साथियों, चलिए जय हिंद, जय भारत साथियों।